प्यारे साथियों, आज की इस सेशंस में हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं Concrete Technology, है ना। Concrete Technology में 2021 का पेपर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो ये जो 2021 का पेपर होने वाला है ये इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि पीवाईक्यू क्वेश्चन जो है आपसे एग्ज़ाम में कई बार क्या होता है कि जब एग्ज़ाम होता है तो उसमें previous year paper का जो क्वेश्चंस होता है ना, डायरेक्टली आपके एग्ज़ाम्स में आ जाते हैं, है ना, डायरेक्टली। उसमें आपको ज़्यादा खींचातानी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, एकदम सेम टू सेम आ जाता है, तो आंसर भी सेम टू सेम होगा। तो जब क्वेश्चन का आंसर सेम टू सेम होगा तो पीवाईक्यू करना ज़रूरी है। तो 2021 का कर रहे हैं, उसके बाद 2021 का ख़त्म होने के बाद 2022 का करेंगे। और आप लोग जो एग्ज़ाम दोगे वो 2023 का एग्ज़ाम दोगे, क्योंकि सेशन जो है थोड़ा लेट चल रहा है, इसलिए 24 में आपका एग्ज़ाम हो रहा है। बाकी जैसा ही सेशन ऑन द टाइम होगा आपका जो है दिसंबर 2024 में एग्ज़ाम्स होगा, जब जो पीछे के जो सेशंस हैं उन लोगों का अगर मेंटेन होता है तो, नहीं तो फिर वही 2-3 महीने और लेट होंगे तो 25 में जाएगा एग्ज़ाम डेट, है ना। तो आज का जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे दिया गया है कि mention test perform to determine properties of cement in laboratory. Laboratory में यानी लैब में जब जाते हैं तो सीमेंट का जो टेस्ट होता है वो कैसे करते हैं और कौन-कौन से प्रॉपर्टीज़ डिटरमाइन करते हैं उसके बारे में यहाँ पे देखना है। फील्ड में तो हम लोग क्या करते हैं, फील्ड में जैसे ही जाते हैं तो सीमेंट का बैग खोलते हैं, उसमें उसका कलर देखते हैं, उसमें हाथ डाल कर देखते हैं कि कैसा है, है ना। आ, उसको पानी में डाल कर देखते हैं कि वो फ्लोट तो नहीं हो रहा है या फिर घुल गया कि नहीं घुल गया, इस तरीके से। बट यहाँ पे फील्ड का नहीं बोल रहा है, यहाँ पे लैब का बोल रहा है। लेबोरेटरी में फील्ड जो सीमेंट हम लोग लेकर जाएँगे तो उसका टेस्ट कैसे करेंगे, कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ को यहाँ पे हम लोग कंसीडर करेंगे, वो चीज़ें यहाँ पे देखना है। तो यहाँ पे कई सारे टेस्ट हैं जिसको हम लोग इंक्लूड करते हैं लेबोरेटरी में, जिसमें सबसे पहला है फाइनेस्ट टेस्ट। फाइनेस्ट टेस्ट का यूज़ किया जाता है पार्टिकल के जो साइज़ है यानी सीमेंट का जो साइज़ है उसे डिटरमाइन करने के लिए, और ये परफॉर्म किया जाता है सीविंग करके सीमेंट का थ्रू स्टैंडर्ड सीव के थ्रू। और इसमें जो परसेंटेज ऑफ सीमेंट होता है वो जो भी रिटेन्ड होता है ईच सीव में, उससे हम लोग जो है मेज़र करते हैं। तो इससे जो है हमें फाइनेस्ट टेस्ट पता चलता है कि कितना फाइनेस्ट है। फाइनेस्ट टेस्ट के बारे में ऑलरेडी जब क्लासेस में आप लोगों को ले रहा था तो उसमें ऑलरेडी आपको मैंने बताया था।
उसके बाद दूसरा टेस्ट है setting time test. Setting time test use किया जाता है कि ये चेक करने के लिए कि जो सीमेंट हम लोग यूज़ कर रहे हैं, जैसे मान लो कि सीमेंट हम लोग यूज़ कर रहे हैं अल्ट्रा सीमेंट, तो अल्ट्रा सीमेंट जो यूज़ कर रहे हैं तो अल्ट्रा सीमेंट कौन सा ग्रेड का यूज़ कर रहे हैं, थर्टी थ्री ग्रेड का यूज़ कर रहे हैं, फोर्टी थ्री ग्रेड का यूज़ कर रहे हैं या फिफ्टी थ्री ग्रेड का यूज़ कर रहे हैं। कितना ग्रेड का सीमेंट हम लोग यूज़ कर रहे हैं उसके बेसिस पे वो कितना देर में, मान लो कि कंक्रीट बनाए, है ना, कंक्रीट बनाने के बाद अब उसको कितना देर हम लोग बिना हिलाए हुए छोड़ देंगे तो वो जम जाएगा, मतलब सेट हो जाएगा। तो वो जो टाइम होता है वही सेटिंग टाइम होता है। सेटिंग टाइम दो तरीके का होता है, एक होता है इनिशियल सेटिंग टाइम और एक होता है फाइनल सेटिंग टाइम, है ना। तो दोनों को मेजर किया जाता है कि इनिशियल सेटिंग टाइम कितना है और फाइनल सेटिंग टाइम कितना है। उसके बाद आपका यहाँ पे अगला जो टेस्ट आता है वो अगला टेस्ट है यहाँ पे कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट। क्या है? कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट। तो जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट है ये यूज किया जाता है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ऑफ सीमेंट को डिटरमाइन करने के लिए। इसको प्रिपेयर किया जाता है, क्यूब बनाया जाता है और उस पर कंप्रेसिव लोड लगाया जाता है, है ना। कंक्रीट जब मिलाते हैं तो क्यूब बनाते हैं। अब क्यूब का जो डायमेंशन होता है वो होता है 150 गुने 150 गुने 150 या 15 सेंटीमीटर 15 सेंटीमीटर 15 सेंटीमीटर। ये आपका डायमेंशंस होता है क्यूब का जो मोल्डिंग होता है उससे। और उसमें हम लोग जो है कंक्रीट डालते हैं और उसको टैपिंग करते हैं और वो फिर उसको सात दिन के बाद उसको टेस्टिंग के लिए करते हैं और चेक करते हैं कि कितना कंप्रेसिव लोड आ रहा है, है ना। एक ऑलरेडी डिटरमाइंड डाटा होता है कि अगर इस काम के लिए हम लोग ले रहे हैं या एम ट्वेंटी फाइव ले रहे हैं तो एम ट्वेंटी फाइव में इस काम के लिए जैसे फुटिंग के लिए ले रहे हैं या राफ्ट के लिए ले रहे हैं या फिर कॉलम के लिए ले रहे हैं या स्लैब के लिए ले रहे हैं, बीम के लिए ले रहे हैं, अलग-अलग चीज़ों में अलग-अलग जो है डाटा दिए हो रहता है कि मैक्सिमम कितना हमारा होना चाहिए या रिक्वायर्ड कितना होना चाहिए। और हम लोग जब कंप्रेसिव टेस्ट कर रहे हैं तो कितना हमारा जो है आ रहा है डाटा, है ना, कितना लोड हम लोग हमारा जो क्यूब है वो सह रहा है। तो उससे जो है हमारा क्या होता है कि कंप्रेसिव स्ट्रेंथ चेक करते हैं कि कितना लोड बियर कर पा रहा है जो हमारा क्यूब है, क्योंकि वो सीमेंट के बेसिस पे ही होगा। और भी कई सारे चीज़ें वहाँ पे होंगी, है ना, जैसे आ, हमारा एग्रीगेट के ऊपर भी डिपेंड करता है कि कितना एम वाला एग्रीगेट यूज़ कर रहे हैं, है ना। उसके बाद आता है soundness test. Soundness test use किया जाता है वॉल्यूम स्टेबिलिटी ऑफ सीमेंट को डिटरमाइन करने के लिए। ये ऑटोक्लेविंग एक होता है, उससे जो है इसको चेक किया जाता है, है ना।
और मेज़र करते हैं एक स्पेसिफाइड टेम्परेचर एंड प्रेशर्स में और मेज़र करते हैं एक्सपेंशन ऑफ सीमेंट में। उसके बाद आता है chemical analysis. Chemical analysis use किया जाता है to determine the chemical composition of cement. The test involves analysing the cement for its chemical constituents, है ना। केमिकल एनालिसिस मतलब देखते हैं कि जो सीमेंट हमारा आया है, है ना, फील्ड में आया है या फिर जहाँ से भी मार्केट से लेकर आया है सीमेंट को, उसमें कौन-कौन से कंस्टिट्यूएंट्स है, सिलिका कितना है, एलुमिना कितना है, आयरन ऑक्साइड कितना है, है ना। आपको मैंने बताया था कि अलग-अलग जो कंस्टिट्यूएंट्स है उसका जो परसेंटेज होता है सीमेंट में वो अलग-अलग होता है, तो वो परसेंटेज हमें देखना रहता है कि कितना होता है, तो वो कैसे चेक करते हैं, वो केमिकल एनालिसिस से चेक करते हैं, है ना। उसके बाद आता है heat of hydration test. Heat of hydration test इसलिए किया जाता है ताकि हम लोग डिटरमाइन कर सके, चेक कर सके हीट जन जनरेट कितना हो रहा है जब हाइड्रेशन ऑफ सीमेंट किया जा रहा है, मतलब सीमेंट में पानी मिलाया जा रहा है तो कितना हीट जो है रिलीज़ हो रहा है, उसी को जो है डिटरमाइन करने के लिए हीट ऑफ हाइड्रेशन टेस्ट करते हैं। ये जो टेस्ट होता है ये इन्वॉल्व्स होता है use measuring temperature rise of cement water mixtures over a period of time, है ना, एक पीरियड ऑफ टाइम के बाद। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है वो अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है कि सुपर प्लास्टिसाइजर क्या होता है, ठीक है, सुपर प्लास्टिसाइजर क्या होता है and what are the advantages to use in concrete, है ना। सुपर प्लास्टिसाइजर क्या होता है, देखो सुपर प्लास्टिसाइजर्स को हम लोग हाई रेंज वाटर रिड्यूसर भी कहते हैं। ये एक केमिकल एडिटिव्स होते हैं जो यूज़ किया जाता है कंक्रीट मिक्सेज में, ताकि जो वर्केबिलिटी है और जो फ्लूइडिटी है कंक्रीट का विदाउट रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ वो हमारा इंक्रीज हो सके, है ना। मतलब जो स्ट्रेंथ है वो रिड्यूस ना हो और हमारा जो वर्केबिलिटी है और जो फ्लूइडिटी है वो भी हमारा इंक्रीज हो जाए। ये टाइपिकली सल्फोनेटेड मेलामाइन या नेप्थलीन या फिर पॉलीकार्बोक्सिलिक एसिड बेस्ड कंपाउंड्स आपका ये होते हैं सुपर प्लास्टिसाइजर्स। जो सुपर प्लास्टिसाइजर्स होते हैं वो ऐड किया जाता है कंक्रीट में, है ना। तो सुपर प्लास्टिसाइजर डिस्पर्स करता है सीमेंट पार्टिकल्स को मोर इफेक्टिवली और अलाउ करता है concrete to flow more easily and reduce the amount of water need. जो वाटर नीड की ज़रूरत है वो कम हो जाता है और अच्छे से जो कंक्रीट है वो फ्लो करने लगता है।
एडवांटेज के बारे में अगर बात किया जाए सुपर प्लास्टिसाइजर्स का कंक्रीट में, तो सबसे पहला जो एडवांटेज है वो है आपका कि जो वर्केबिलिटी होती है वो आपका इंक्रीज़ होता है, है ना। वर्केबिलिटी जो है वो इंक्रीज़ कर देता है सुपर प्लास्टिसाइजर्स को जैसे इंट्रोड्यूस करते हैं हम लोग कंक्रीट में तब, और इसका इजी टू मेकिंग हो जाता है और प्लेसिंग और शेप भी आसानी से आ जाता है। उसके बाद आता है स्ट्रेंथ को इम्प्रूव कर देता है जो सुपर प्लास्टिसाइजर्स होता है वो, और ये रिड्यूस करता है जो पानी की ज़रूरत होती है उसको कम कर देता है और जो स्ट्रेंथ है उसको इंक्रीज़ कर देता है। इसके अलावा जो सुपर प्लास्टिसाइजर्स है ये क्या करता है, जो ड्यूरेबिलिटी है उसे भी इंक्रीज़ कर देता है, साथ ही साथ जो कॉस्ट है वो भी हमारा कम हो जाता है। जब सुपर प्लास्टिसाइजर रिड्यूस करता है amount of water need in concrete mix, तो उसके कारण से जो ओवरऑल कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट होता है वो भी रिड्यूस होता है by amount of cement required, है ना। जो सीमेंट रिक्वायर्ड है वो उसके कंपैरिजन में वो मतलब एक तरीके से कॉस्ट इफेक्टिव हो जाता है, कम कॉस्ट में अच्छे स्ट्रेंथ वाली चीज़ें हमें जो है मिल पाता है। उसके बाद अगला यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो है role of gypsum in cement. Cement में जिप्सम का क्या रोल है? तो देखो जिप्सम को ऐड किया जाता है सीमेंट में जब हम लोग सेटिंग टाइम ऑफ सीमेंट को कंट्रोल करने वाली जो प्रोसेस होती है उस कंडीशंस में। तो जब वाटर हम लोग ऐड करते हैं सीमेंट में तो ये हाइड्रेट होना स्टार्ट हो जाता है। हाइड्रेट का मतलब होता है कि जो वाटर है वो रिएक्ट होने लगता है केमिकली किसके साथ, सीमेंट के साथ, और जो सीमेंट है वो बाइंडिंग पार्टिकल्स होता है तो वो एक क्रिस्टल फॉर्म कर लेता है, है ना। तो ये जो प्रोसेस होता है इसी को सेटिंग कहते हैं। तो अगर सेटिंग टाइम बहुत ज़्यादा है, मतलब जल्दी सेटिंग टाइम है हो रहा है, तो उस कंडीशन में सीमेंट जो है सेट हो जाएगा बिफोर इट कैन पर, पर प्रॉपरली प्लेस्ड और फिनिश्ड, है ना। बिना सीमेंट को प्रॉपर तरीके से प्लेस किए हुए या फिनिश किए हुए ही जो है सीमेंट क्या हो जाएगा, सेट हो जाएगा। तो वो सेटिंग टाइम को डिले करने के लिए आ, है ना, यानी जो इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है वीक या डिफेक्टिव जो कंक्रीट आ रहा है, तो उसको स्लो डाउन करने के लिए, सेटिंग टाइम को स्लो डाउन करने के लिए, कम करने के लिए, अगर बहुत ज़्यादा है तो उसको कम करने के लिए ही जो है हम लोग क्या करते हैं, जिप्सम का यूज़ करते हैं। तो जब जिप्सम हम लोग यूज़ करते हैं तो वो जो सेटिंग टाइम होता है सीमेंट का वो स्लो डाउन हो जाता है, मतलब कम हो जाता है, और रिएक्टिंग जो होता है tri calcium aluminate in cement के साथ वो होने लगता है। ये जो रिएक्शंस फॉर्म होते हैं वो layer of chemical sulpho sulpho aluminate on the surface of C three A particles, जो कि प्रिवेंट करता है them from reacting with water too quickly.
जो सी थ्री ए है ये क्या करता है कि जो पानी के साथ सीमेंट बहुत जल्दी मतलब रिएक्ट कर रहा था उसको रोकता है और कहता है कि बाबू थोड़ा इंतज़ार कर ले, है ना, बाबू थोड़ा इंतज़ार कर ले, अभी हम ज़िंदा हैं तो थोड़ा इंतज़ार कर ले, जब हम मर जाएंगे तो तुम आगे रिएक्शन करना या फिर हम हट जाएंगे तब तुम रिएक्शन करना या मारपीट करना, अभी तुम एक साइड रहो, है ना। मतलब एक तरीके से लड़ाई जो होने वाली होती है केमिकली उसको रोक के रखता है कि भाई अभी लड़ाई मत कर, अभी लड़ाई करोगे थाना पुलिस आ जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा, इसलिए अभी थोड़ा रुक जाओ, मैं चला जाऊंगा, उसके बाद तुम लड़ लेना, किसी को माथा फोड़ना हो या जो भी करना हो अपना कर लेना। मतलब एक संतावना देता है कि अभी बस इंतज़ार करो। तो in addition to controlling the setting time gypsum also improves workability, है ना। सेटिंग टाइम को तो कम कर ही देता है जिप्सम, साथ ही साथ जो वर्केबिलिटी होती है सीमेंट की वो भी बढ़ा देता है। और जो टेंडेंसी होता है mixing mixture to stick the surface और टूल्स, वो भी रिड्यूस हो जाता है। साथ ही साथ जो जिप्सम्स होता है ये हेल्प करता है to prevent the formation of crack in the finished product. जो फिनिश किए कंक्रीट के यूज़ करके तो उसमें क्रैक ना आए, उसको भी रोकने के लिए जो है जिप्सम का यूज किया जाता है, है ना। नेक्स्ट अगला जो यहाँ पे क्वेश्चंस है वो है कि बॉगिज कंपाउंड क्या है। तो बॉगिज कंपाउंड चार होते हैं, ये जो है कल यूज़ किया जाता है to calculate the compositions of Portland cement, जो कि वाइडली यूज़ किया जाता है हाइड्रोलिक सीमेंट टाइप का। तो जो फोर कंपाउंड्स होते हैं वो आइडेंटिफाई किए गए थे, एक अमेरिकन केमिस्ट थे आर एच बॉग, जो कि 1940 में उन्होंने जो है एक इसे आइडेंटिफाई किया था और उन्होंने चार कंपाउंड यहाँ पे बताया था। एक था पहला मतलब कह सकते हो कि ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, उसके बाद इसको सी थ्री एस होता है, di calcium silicate C two S, tri calcium aluminate C three A, tri calcium aluminoferrite C four A F. तो ये चार जो कंपाउंड्स है ये अमेरिकन केमिस्ट थे आर एच बॉग, उन्होंने जो है इसको आइडेंटिफाई किया था, इसलिए जो है इसे बॉगिज कंपाउंड के नाम से जाना जाता है। जो प्रोपोर्शंस है इन कंपाउंड्स का in a given sample of Portland cement can be determined through X-ray diffractions और अदर एनालिटिकल टेक्निक्स। ये जो इंफॉर्मेशंस है वो इम्पोर्टेंट है for understanding the properties and behaviour of cement including strength, setting time and durability. ये सारे तमाम चीज़ें यहाँ पे जो है प्रॉपर तरीके से इसका इंफॉर्मेशन लेना रहता है और उसी के बेसिस पे इन कंपाउंड्स को जो है अलग अलग नाम दिए गए हैं। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। बाकी अनदर सेशंस में आप लोगों के साथ आगे और भी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे।